Welcome back बुआ जी। हम लोग INDEFINITE INTEGRATION में बहुत सारे कैटेगरी को हम लोग पढ़ चुके हैं, सारा का सारा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। उसके बाद हम लोग जो प्रीवियस क्लास में बताए थे कि हम लोग चलेंगे कहाँ, ट्रिगोनोमेट्रिकल इंटीग्रल में। ट्रिगोनोमेट्रिकल इंटीग्रल में जो इंपॉर्टेंट टर्म्स है, जैसे इसमें बता देते हैं कि इसमें कैटेगराइज कर देते हैं आपको। टाइप ए में हम लोग रख लेते हैं कि ये इंटीग्रल फॉर्म जो हो जाएगा, इंटीग्रल फॉर्म अगर हमारा ऐसा है कि वन बाई अगर कोई भी रियल नंबर है बी, यहाँ पर लिखा हुआ है कि sine square x d x, या इंटीग्रल ऑफ देख रहे हैं कि one by a of b cos square x d x, और इंटीग्रल ऑफ कितना है a sine square x plus cos square x b cos square x, ठीक है, बी कॉस स्क्वायर एक्स, इस तरह का फॉर्म रहे। और यहाँ पे रहेगा कि जैसे a plus b sine square x plus c cos square x d x, और इस तरह का फॉर्मेट रहे कि one by a sine x plus b cos x, उसका स्क्वायर रहे डी एक्स। तो इस टर्मों में देखिएगा क्या हमारे पास जो है कि देखिए ईच टर्म ऑफ डिनोमिनेटर या न्यूमरेटर की बात करें, यहाँ डिनोमिनेटर में देख रहे हैं यहाँ पे क्या है हमारा कि अगर साइन, यहाँ पे देखिए साइन और कॉस का रिलेशन में इवन पावर, इवन हो सकता है दो फोर भी रहता तो ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ साइन पे पावर कितना जीरो या कॉस पे पावर जीरो हो जाएगा तो वन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए ईच टर्मों में देखिए यहाँ देख रहे हैं ना क्या है हमारा इवन ईच टर्म में, यहाँ भी यहाँ भी यहाँ है ही नहीं, मतलब जीरो होगा। ये देखिए इवन इवन, इसको भी स्क्वायरिंग करते हैं ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो sine square x cos square x plus two sine x, दोनों का sum of the power of sine x. इस टर्मों में इस टाइप का जो इंटीग्रल रहेगा, तो इस टाइप के इंटीग्रल में आप करेंगे क्या कि डिवाइड कर देंगे न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर को। फर्स्टली करेंगे क्या इस तरह से, फर्स्टली करेंगे कि डिवाइड करना है, divide numerator and denominator by किससे, cos square x. Cos square x है तो ऊपर में one by cos square x क्या हो जाएगा, सेक स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। नीचे में भी साइन स्क्वायर है तो टेन स्क्वायर हो जाएगा और कॉस स्क्वायर है तो इतना हो जाएगा। अगर यहां पर करने के बाद तब सेक स्क्वायर एक्स जो होगा, सेक स्क्वायर एक्स को रिप्लेस कर दीजिए, रिप्लेस बाय किसके द्वारा, one plus tan square x if any, अगर कोई है कहां, इन द डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर में अगर कहीं भी अगर है कौन सा, sec square one plus tan square x रख देंगे, ठीक है, क्योंकि फार्मूला हो गया आपका सेक स्क्वायर एक्स बराबर वन प्लस टेन स्क्वायर। और तब केयर कर देंगे आफ्टर that, उसके बाद क्या करेंगे हम लोग, करेंगे क्या कि टेन एक्स के जगह पर, टेन एक्स के जगह पर टी या जेड मान लेंगे, और इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे जो हमको क्या दे देगा, sec square x d x equal to d z. और उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इंटीग्रेट कर लेंगे हम लोग। ये समझ में आ गया, मैंने इसको टाइप ए में कैटेगराइज करके इस तरह का फॉर्मेट हम लोग लिख लिए। ये सारा समझ, ये हो, ये इस तरह का फॉर्मेट यहाँ पे हो सकता है two sine square x plus b, three cos square x, यहाँ पर थ्री है प्लस है two sine square x minus five cos square x, जो भी इंटीग्रेशन रहेगा यहाँ पर जो दिख रहा होगा उसको क्या है, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को कॉस स्क्वायर से डिवाइड कर लेंगे। नीचे में अगर कोई भी सेक स्क्वायर एक्स दिखेगा उसको रिप्लेस कर दीजिए किससे, one plus tan square x और टेन एक्स के जगह, क्योंकि टेन एक्स रखेंगे तो क्योंकि न्यूमरेटर में आपको सेक स्क्वायर एक्स दिखना, अगर सेक पर पावर अगर इवन दिखा भी अगर आपको इंटीग्रांड में इवन सेक पे पावर टू देखेगा, sec square x, sec to the power four x, तो टेन ही मानना है आपको, ठीक है, पीछे पढ़ाए थे आपको, ये समझ में आ गई होगी पूरी बात। उसी तरह यहाँ पे क्या है कि अगर यहाँ पे, तब इस पे हम लोग क्वेश्चन कुछ यहाँ पे बना सकते हैं, सारा का सारा क्वेश्चन यहाँ पे बना सकते हैं। उससे और एक देखिए, और ये सारा क्वेश्चन है, इसको अब टाइप बी में हम लिख देते हैं। टाइप बी में, टाइप बी में हम लोग एक सेट कर लेते हैं कि इंटीग्रल फॉर्म अगर आपको लिखा हुआ है, इंटीग्रल, इंटीग्रल फॉर्म अगर लिखा हुआ कैसे, one by a plus b sine x, देखिए यहाँ पे डी एक्स स्क्वायर नहीं है साइन पे, या यही रहेगा क्या, one by a plus b cos x, ठीक है, या यहाँ पे दिख रहा है कि यहाँ पर कितना लिख देंगे हम लोग, इंटीग्रल ऑफ, यहाँ पर लिखा रहेगा a plus b sine x plus c cos x d x, ठीक है, डी एक्स, या उसी तरह हम लोगों का लिखा रहेगा a sine x plus b cos x d x, यहाँ पे इस तरह का फॉर्मेट रहेगा। तो इस फॉर्मेट में देखिए इस पे इवन नहीं है, यहाँ पर देख रहे हैं सब में पावर इंडेक्स जो है इसका साइन और कॉस का ईच टर्मों का कितना है हमारा इवन। तब हम लोग ऐसे करेंगे, तब उसको कॉस स्क्वायर से डिवाइड करेंगे न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर को। लेकिन जब यहाँ पर सिंगल फॉर्म में देख रहा है साइन और कॉस के फॉर्म में अगर इस तरह से दिख रहा है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग को सबसे पहले काम क्या करना है हम लोग को लोग को इसमें क्या करना है, फर्स्टली इसमें first of all this type of integral जो भी रहेगा इस तरह का, जैसे one plus three sine x, two minus four cos x, इस तरह का जो भी रहेगा, या वन प्लस यहाँ पे जो भी रहेगा, इसमें सबसे पहले पुट कर देंगे। क्या कर देंगे, पुटिंग कर दीजिएगा। जो साइन का फार्मूला जानते हैं कितना, साइन एक्स बराबर कितना जानते हैं, टू टेन के फॉर्म में two tan x by two one plus tan square x by two and cos x बराबर क्या हो जाएगा, one minus tan square x by two one plus tan square x by two. और सबको इसमें ट्रांसफॉर्म कीजिएगा तो इसका मतलब है कि जब इसमें डालेंगे साइन वन प्लस टेन तो वन प्लस टेन स्क्वायर तो ऊपर चला जाएगा, सेक स्क्वायर हो जाएगा। और जब सेक स्क्वायर ऊपर में हो जाएगा तो ठीक ऊपर वाला जो फॉर्मेट है यहाँ पर कि टेन एक्स मान लेना है, उसके बाद क्या है ना कि सपोज कर लेना है सब्स्टिट्यूट यहाँ पे टेन, तब ये रखने के बाद सब्स्टिट्यूट क्या चीज कर लेंगे, सब्स्टिट्यूट कर लीजिएगा कौन सी, वही डिनोमिनेटर में tan x by two equal to कौन सा, जेड। और इसको डिफरेंशिएट कर दीजिएगा किसके रिस्पेक्ट में, एक्स के रिस्पेक्ट में, क्योंकि एक्स है डी एक्स है, और उसका जो आएगा हमारा डी एक्स निकाल के तब काट दीजिएगा। सबसे पहले इस फॉर्मेट में समझ में आ गया होगा अच्छी तरह से कि कैसे रखेंगे इसको, इस फॉर्मेट का रहेगा यहाँ पर। और इसके लिए हम लोग ये देखिए, ये जो फॉर्मेट है, जैसे मान लीजिए कि एक फॉर्मेट ये आपका हो गया, ठीक है, ये दूसरा हो गया, और ये कौन हो गया, थर्ड हो गया, और ये हो गया कौन सा, फोर्थ। समझ में आई बात। यहां पर देख रहे हैं कि इसमें साइन नहीं है ना कॉस है, इसमें साइन है, इसमें देख रहे हैं कि कॉस है, इसमें नहीं है, इसमें कांस्टेंट टर्म है, इसमें देख रहे हैं साइन, लेकिन इसमें कांस्टेंट टर्म नहीं है। इसको इस तरह से तो बना ही सकते हैं, साथ साथ ये जो फॉर्मेट ऑफ फोर, ये फोर टाइप का जो है, इसका एक और अल्टरनेट हम बताते हैं, रिमार्क में लिख देते हैं, रिमार्क करके हम लोग, रिमार्क फोर किसके लिए, टाइप जो इसमें दिया हुआ था, जैसे फोर टाइप के लिए दिया हुआ है कि इसके लिए क्या करना है कि इंटीग्रल अगर रहेगा वन बाई जैसे a sine x plus b cos x d x, इसके लिए तो एक फॉर्मेट तो आपका ये हो गया कि इसमें पुट कर दीजिएगा क्या चीज, साइन एक्स बराबर क्या है जो अभी जस्ट लिखे थे, tan x one plus tan square x by two and cos x जो रहेगा क्या कीजिएगा, कॉस एक्स के लिए क्या करेंगे, one minus tan square x by two और one plus tan square x by two. और जब इसको सॉल्व करने के बाद तब उसमें पूरा क्या करना है कि सब्स्टिट्यूट कर लेना, क्या चीज क्या करना है, सब्स्टिट्यूट कर लीजिए, कौन से, Tan x by two equal to कितना जेड, आई इसको डिफ्रेंशिएट कर देना है एक्स के रिस्पेक्ट में, तो टेन का हो जाएगा sec square x by two, one by two इसका हो जाएगा, d z by d x हो जाएगा। यहाँ से डी एक्स निकाल लीजिएगा, या sec square x by two और डी एक्स के जगह क्या लिखेगा टू डी जेड लिखिएगा, और फिर सॉल्व कर लीजिएगा। दूसरा इसमें क्या करना है, ये देखिए अल्टरनेट, इसमें अल्टरनेट, इसके लिए अल्टरनेट मतलब अल्टरनेट सॉल्यूशन जो है, अल्टरनेट मतलब क्या हो जाएगा, अल्टरनेट सॉल्यूशन में एक ये भी कर लीजिएगा कि इसमें ध्यान रखिएगा साइन और कॉस रहेगा सिर्फ, तब तब इसमें क्या करना है कि मल्टीप्लाई और डिवाइड करना, multiplying, multiplied and divide by किसके थ्रू, ये देख रहे हैं a coefficient of sine x a है, कॉस का बी है, इसी को मल्टीप्लाइड बाय कितना under root a square plus b square, ठीक है। जैसे इसका देखिए ना कैसे इसका प्रोसेस का, इसका मतलब ये हो गया कि यहाँ पे हम लोग under root a square plus b square से करेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा a by under root a square plus b square, यहाँ क्या है साइन एक्स अब प्लस अब b by under root a square plus b square भाग दिए कॉस एक्स, ठीक है, डी एक्स। यहां पर जो दिख रहा है तो इसको जब आप मानिएगा कि जैसे मान लिया कि साइन ही के फॉर्म में या कॉस के फॉर्म में, अगर मान लिया कि इसको साइन एक्स लिखते हैं, साइन एक्स साइन अल्फा, इसको मान लिया जाए कि लेट मान लेते हैं कि साइन अल्फा है, तो ये ऑटोमेटिक देखिएगा क्या कि कॉस अल्फा हो जाएगा। कैसे नहीं होगा, देखिए यहाँ पे कि राइट एंगल ट्रिगोनोमेट्रिकल जो भी है ये अल्फा हो गया, अल्फा में कितना साइन अल्फा बराबर कितना है पी बाई एच, इसके सामने क्या पी कितना हो गया ए, एच के जगह कितना हो गया a square plus b square. अब बी जब निकालेंगे देखिए तो इतना h square plus p square करेंगे तो इसका वैल्यू बी आ गया। तो देखिए इसमें ऑटोमेटिक कॉस अल्फा बराबर इतना आया कि नहीं आया, तो इसका मान लिया गया है कि इतना आ गया, तो ये जो फॉर्मेट जो आपका चेंज हो गया तो ये कैसे हो गया one by under root a square plus b square integration of, यहाँ पे देखिए साइन अल्फा कॉस अल्फा, इसका मतलब ये टोटल फॉर्म देखिए कितना हो जाएगा cos x into cos alpha plus कितना हो जाएगा sine x into sine alpha into d x, constant term क्या है a square plus b square, integration of ये हो जाएगा कितना cos a into cos b plus sine a into sine b, तो cos a minus b d x, इसका यही a square plus b square, इसका कितना हो जाएगा sec x minus alpha into d x. Sec का रिजल्ट आप जानते हैं क्या होता है, क्या रिजल्ट होता है इसका under root a square plus b square, sec का होता है क्या सेक इंटू टेन, सेक एक्स माइनस अल्फा, अब प्लस कितना हो जाएगा tan x minus alpha. Okay, यहाँ पे इतना रिजल्ट आपका आ गया, कोई दिक्कत, प्लस सी। इसी तरह अल्फा, फिर अल्फा है यहाँ पे कितना, तो अल्फा जनरली जो आपको अल्फा के जगह क्या लिखेंगे, साइन अल्फा बराबर इतना है तो अल्फा बराबर हो जाएगा साइन इनवर्स ए बाई इतना। अल्फा बराबर क्या लिख सकते हो, या b by cos inverse of इतना, या साइन बाई कॉस करेंगे तो जनरली क्या मिलेगा यहाँ पर अल्फा के जगह पर, यहाँ पे अल्फा के जगह क्या रखोगे तो टेन इनवर्स, टेन इनवर्स, क्योंकि sine alpha by cos alpha करेंगे तो टेन अल्फा हो क्या जाएगा, यहाँ देखिए तो टेन अल्फा बराबर कितना हो जाएगा, देखिए तो ए बाई इतना sine under root a square plus b square sine alpha cos alpha b by under root कितना a square plus b square. तो यहाँ से देख रहे हैं ये सब कट गया, तो अल्फा बराबर कितना हो जाएगा tan alpha a by b. Okay, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा ए बाई बी हम लोग रख देंगे जहां जहां अल्फा रहेगा। तो इस तरह से रिजल्ट दोनों कैटेगरी से, इससे भी निकाल लीजिए उससे भी निकाल सकते, दोनों, सिर्फ और सिर्फ इसके लिए। अगर इसी में कोई अगर सी जोड़ दिया, कोई कांस्टेंट टर्म जुड़ जाएगा तो फिर ये अल्टरनेट नहीं होगा। सिर्फ टाइप फोर के लिए बता रहे हैं कि दोनों तरफ से आप आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है। तो दोनों समझ में आया कैसे ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन को हम लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक ना। तो देखिए आगे हम लोग कैसे करते हैं। चलिए यहां देखिए ये क्वेश्चन है जैसे इंटीग्रेशन का, कैसे बनाएंगे देखिए। तो अभी देखिए फॉर्मेट, जैसे आपका फॉर्म कितना है साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर, देखिए तो कौन से फॉर्म में आपको खुद समझ में आ जाएगा कि इसमें कौन सा फॉर्म है, ये है क्या नहीं, ये या ये फॉर्मेट है कि नहीं। यहाँ पर जो भी है a sine square x plus b cos square x, वहां जो दिख रहा है, तो इसमें क्या बोले हमने कि सबसे पहले काम क्या करना है आपको कि divide numerator and denominator by cos square x से डिवाइड कीजिए, उसके बाद सेक स्क्वायर अगर कोई है डिनोमिनेटर में सेक स्क्वायर तो उसको रिप्लेस कर देंगे वन प्लस टेन स्क्वायर से, उसके बाद सब्सटीट्यूट कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखिए यहाँ पे क्या है कि डिवाइड कर देंगे किसके किसके न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को। लेट मान लीजिए आई बराबर डिवाइड करते तो वन बाई कितना हो जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स और four sine square x plus nine cos square x, पूरे को डिवाइड किससे कर दें कॉस स्क्वायर एक्स, और फिर कट कैंसिल अगर चाहें तो फिर ऊपर वाला आ जाएगा, वही चीज हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका सेक स्क्वायर एक्स। इसको देखिए अलग अलग फोर बाई इतना, four by sine square cos square, four कितना हो जाएगा tan square x, nine cos square x by cos square x d x. ध्यान होगा कि जब भी बोले थे कि इंटीग्रल में सेक स्क्वायर एक्स है तो नाइन मानना है यहाँ पे, आ यहाँ पे बोल ही दिए कि सेक स्क्वायर आना ही आना है क्योंकि वन बाई जो भी होगा कॉस सेक स्क्वायर उसमें टेन मान लेना है। तो यहाँ पे क्या मान लें हम लोग, यहाँ पे मान लीजिए कि पुट कर लेते हैं, यहाँ पे लेट क्या मान लीजिएगा, सब्सटीट्यूट कीजिए tan x, tan x equal to कितना जेड, इसको डिफरेंशिएट किसके रिस्पेक्ट में करेंगे, एक्स के, टेन का हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स, यहाँ हो जाएगा d z by d x, sec square x d x equal to d z. Okay, ये दोनों समझ में आए सब्सटीट्यूशन। तो आप क्या आएगा यहाँ पर देखिए सेक स्क्वायर एक्स, यहाँ पर देखिए तो इसके जगह पर क्या लिखोगे बुआ, सेक स्क्वायर, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आई बराबर तुमको मिला कितना, तो डी जेड, नीचे कितना हो जाएगा फोर, टेन के जगह माने थे जेड, तो z square plus nine, coefficient of जो जेड स्क्वायर है उसमें से फोर कॉमन ले लीजिए आप, तो फोर कॉमन लीजिएगा तो बाहर हो जाएगा <clears throat> जेड स्क्वायर, ये कितना हो जाएगा नाइन बाई फोर डी, ठीक है, डी जेड हो गया। अब हम लोग फोर फॉर्मेट बनाइए, z square plus three by two का होल स्क्वायर, क्या फॉर्म आ गया, याद होगा आपका result, one by x square plus a square d x, उसी तरह डी जेड यहाँ पे, तो इसका कितना होगा वन बाई फोर, इसका रिजल्ट कितना होगा one by a, one by a tan inverse, tan inverse कितना जेड बाई, ओके। अब देखिए काटिए इसको कितना है टू, तो कितना हो जाएगा one by six, tan inverse कितना हो गया टू जेड बाई थ्री, तो आई बराबर कितना हो गया one by six, tan inverse of two, z के जगह पर कितना हो गया बुआ टेन एक्स, तो टेन एक्स लिख लीजिए, टू टेन एक्स बाई कितना हो गया थ्री हो गया, यही आपका रिजल्ट हो गया, प्लस इंडिफिनिट है इतना लिख दिया हम लोग। तो रिजल्ट समझ में आ रहा होगा आपको कैसे बना यहाँ पे। उसी तरह जितना भी यहाँ पे होगा माइनस होगा या प्लस होगा, कुछ भी हो सकता है आपका, ठीक है। तो इसमें यही काम करिएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए इसका क्या करें इंटीग्रल, यहाँ पे ये मल्टीपल एंगल इसका इतना है, तो लेट आई, आई से अपना इसको डिनोट कीजिए, तो कितना होगा साइन एक्स, इसका कितना हो जाएगा three sine x minus four sine cube x d x, इसका फॉर्मूला हो गया। साइन मल्टीपल एंगल का जो है थ्री एक्स का, यही फॉर्मूला ही है आपका, रिजल्ट है आइडेंटिटीज। तो यहाँ से साइन एक्स निकालिए, तो साइन एक्स निकालिएगा तो कितना हो जाएगा, यहाँ देखिए तो साइन एक्स साइन एक्स तो कितना हो जाएगा three minus four sine square x d x, इससे कट गया तो one by three minus four sine square x. कहाँ पहुंच गए आप देखिए, तो इसका पहुंच कहाँ गए अगर देखा जाए तो किस फॉर्मेट में, जो पहले ही टाइप ए में जो लिखा है कि a plus b sine square x, ठीक है, बी के जगह माइनस फोर, ए के जगह थ्री हो गया, तो इसको क्या करना है, डिवाइड करना है। किसको डिवाइड करना है, divide numerator and denominator by किससे, कॉस स्क्वायर एक्स से ही करना है। किसे, कॉस स्क्वायर एक्स से। जब कर दिए तो वन बाई कितना हो जाएगा, कॉस स्क्वायर एक्स, और three minus four sine square x by कितना हो जाएगा, कॉस। न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में जब डिवाइड कर लिए तो कितना हो जाएगा, देखो sec square x by three by cos square x कितना हो जाएगा, थ्री बाई कॉस, कॉस ऊपर जाएगा तो कितना होगा सेक, तो three sec square x minus cos by इतना कितना four sine square by cos square कितना हो जाएगा four tan square x d x. ऊपर में सेक है तो क्या बोले थे उसमें एक और लाइन कि अगर कोई भी डिनोमिनेटर में सेक स्क्वायर एक्स दिखा तो उसको किस चीज से ट्रांसफॉर्म कर लीजिएगा, सेक स्क्वायर को one plus tan square x से, ठीक है। तो सेक स्क्वायर एक्स इस जगह कितना हो जाएगा three one plus tan square x minus four tan square x d x. देखिए तो sec square x three plus three tan square x minus four. ये देखिए आपको डिटेल में समझने के लिए हम पूरा डिटेल में नहीं तो कैलकुलेशन आप थोड़ा स्टेप को स्कैप करिए, ठीक है। Sec square x d x देख रहे हैं, बार बार sec square sec d x d x लिख रहे हैं, तो थ्री माइनस ये कितना हो जाएगा टेन स्क्वायर एक्स। इसमें क्या करना है आपको, टेन एक्स को क्या मानेंगे जेड। अभी क्या था सेक स्क्वायर, इसको डिफ्रेंशिएट कर देंगे किसके रेस्पेक्ट में, तो यही एक्स के रेस्पेक्ट में कितना हो जाएगा डी एक्स बराबर कितना हो गया डी जेड। तो इंटीग्रेशन आपका क्या मिला इसके जगह पे, तो ये हो गया डी जेड, नीचे कितना हो गया three minus z square, a minus जितना, तो इसका कितना हो जाएगा बुआ देखो था आई बराबर कितना लिखोगे, इसमें क्या है तो कितना वन बाई रूट थ्री का whole square minus z square d z. क्या इसके स्टैंडर्ड फॉर्म में कितना हो गया a square minus x square, rational तो है ही नहीं ये फंक्शन, तो कितना था याद है one by twice a log of कितना a plus z a minus z plus c.
Log of root three plus z कितना है, जेड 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 कहाँ है तुम, टेन एक्स कितना हो गया, टेन एक्स और root three minus tan x plus c. ठीक है, ये रिजल्ट हो गया आपका, कोई परेशानी नहीं होना चाहिए आपको कि क्या है। ठीक है, तो ये इंटीग्रेशन हम लोग ऐसे कर लिए, तो पूरा कॉन्सेप्ट इसका क्लियर समझ में आ रहा होगा कि कैसे कैसे हम लोग इसको बना रहे हैं जिस तरह का फॉर्मेट। अब यहाँ चलिए, ये देखिए किस फॉर्मेट में आ गए हम लोग, देख रहे होंगे कि जस्ट अभी बताया है कि इतना है, कौन सा फॉर्मेट है। देखिए यहाँ पे आप खुद जब जानेंगे तो देखिएगा कहाँ गया कि यही फॉर्मेट में देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये वन प्लस, देखिए किस पे फॉर्मेट आ गया, देख रहे हैं इस फॉर्मेट पे बैठा हुआ है, क्या इतना plus sine x plus cos one one b के जगह पर है वहां पे। तो उसी तरह क्या करना है, इसको सबसे पहले इसको रख देते हैं। इसको रखने के बाद क्या मिलेगा आपको, देखिए तो यहां पे कितना है, पुट कर लीजिए। क्या पुट करेंगे, लेट पुट करना है, साइन एक्स बराबर कितना पुट कर दीजिएगा, two tan x by two one plus tan square x by two. और कॉस एक्स के जगह क्या रखोगे, one minus tan square x by two one plus tan square x by two. तो आई बराबर कितना लिखोगे, d x two plus sine x का जगह कितना होगा, two tan x by two one plus tan square x by two. कितना हो जाएगा कॉस के एक्स के जगह पर one minus tan square x by two one plus tan square x by two. LCM ले लीजिए तो कितना हो जाएगा, इसका एलसीएम इससे मल्टीप्लाई करके ये ऊपर चला जाएगा तो कितना हो जाएगा one plus tan square x by two, इसका कितना हो जाएगा two into one plus tan square x by two plus two tan x by two plus one minus tan square x by two और डी एक्स। क्या ये हो जाएगा वन प्लस टेन स्क्वायर, जितना एंगल है तो sec square x by two यहाँ देखिए two tan square x by two minus tan square x by two, तो कितना हो जाएगा tan square x by two हो गया। इसका इसका प्लस कितना हो गया two tan x by two, ठीक है, two tan x by two इसका हो गया, प्लस टू प्लस वन कितना हो गया थ्री, कितना हो जाएगा डी एक्स। क्या मान लें यहाँ पे आप लेट वही आप सेक स्क्वायर टेन एक्स बराबर कितना हो गया जेड, इसको डिफ्रेंशिएट कर लो बुआ किसके एक्स में, तो इसका कितना हो जाएगा टेन का sec square x by two angle, उसके बाद कितना हो जाएगा वन बाई टू, इधर कितना हो गया d z by d x, तो sec square x by two into d x बराबर कितना हो गया twice d z, twice d z d z. Okay, अब यहाँ पे आप देखिए पुट करके क्या हो गया। अब यहाँ पे कितना हो गया हम लोगों का कि यहाँ पे जो बना रहे थे कितना है, इसके जगह कितना है आपका d z, sec square x by two d x two d z, two d z, ठीक है, टू डी जेड के बाद कितना हो जाएगा टेन, जहां जहां टेन है तो टेन रख दीजिए, तो कितना हो गया z square plus two z plus three, ठीक है। अब क्या है यहाँ पे ट्वाइस बाहर one by z square plus twice z plus three d z, perfect square इसको बना लीजिए आप। परफेक्ट स्क्वायर के जगह पर कितना बनाएंगे कि z square plus twice z plus three a square plus two a b plus b square minus b square plus three. यहाँ से यहाँ तक के लिए क्या लिखोगे जेड प्लस वन का होल स्क्वायर, इसमें कितना हो जाएगा plus two, z plus one का whole square plus root two का होल स्क्वायर, हुआ कि नहीं? तो क्या बन गया अब इसके जगह पे, इसके जगह पे इसको बैठाइए जेड प्लस वन का होल स्क्वायर और रूट टू का होल स्क्वायर, ठीक है, ओके। इसको जब फिर t मानिएगा z plus one बराबर t, और z के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट किया था डी जेड बराबर डी टी, तो t square plus a square. इसका रिजल्ट ठीक आप ध्यान होगा कि one by x square plus a square d x कितना वन बाई ए कितना tan inverse x by a, तो ठीक इसका कितना two into one by a one by root two tan inverse of z plus one by कितना रूट टू। इसको काटिए कितना हो गया, इसको काटिए तो कितना हो गया रूट ना, तो रूट टू टेन इनवर्स जेड के जगह पर कितना, टेन एक्स बाई टू, यहाँ रखिए tan x by two plus one by root two plus c, ये हो गया आपका। क्या आसानी से इस तरह से क्वेश्चन आप सारा का सारा जो है ट्रिगोमेट्रिकल, जब ट्रिगो फंक्शन है तो यहाँ पर है इंटीग्रेशन, उसको हैंडल कर ही सकते हैं सारा का सारा। और रिवीजन बार बार होना चाहिए, अगर रिवीजन नहीं होगा तो बनाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। कैसे बनाएंगे इसको देखिए, दोनों तरह से बना सकते हैं आप। आप कैसे यहाँ पर टेन रख के बनाइए तब, और या अल्टरनेट हम बताएं तब, दोनों को उसमें। तो इसमें क्या है, टेन रख दें, रख ही दीजिए टेन, टेन रख देंगे तो कितना हो गया, आई बराबर integration of d x root three. अब इसका कितना हो जाएगा, <clears throat> आसान भी है, उसको क्या करते हैं ना हम लोग कि मल्टीप्लाई और डिवाइड कर लेते हैं, ठीक है। आई बराबर यहाँ पे कितना लिख दें हम लोग कि multiplied and divide, d x बराबर कितना हो जाएगा, डिवाइड करना, मल्टीप्लाइड एंड डिवाइड कितना करेंगे, अंडर रूट रूट थ्री का स्क्वायर कोफिशिएंट ऑफ इसका साइन एक्स और प्लस कॉस का वन स्क्वायर, ठीक है। कितना हो गया देखो तो थ्री प्लस वन फोर, तो टू बाहर हो गया। तो इससे डिवाइड और मल्टीप्लाइड कीजिए, तो दो से मल्टीप्लाइड कर देंगे और root three by two sine x sine x और प्लस इसके आगे वन है तो one by two cos x, ये हो गया। तो वन बाई टू बाहर निकाल ही देते हैं डी एक्स। क्या बोले थे कि इसको साइन अल्फा अगर मानते हैं, क्या मानते हैं, साइन अल्फा। तो साइन अल्फा जब मान लिए तो यही साइन अल्फा हो गया, तो साइन अल्फा और ये ऑटोमेटिक कॉस अल्फा। तो कॉस अल्फा के जगह पर ये कॉस अल्फा बराबर वन बाई टू है, तो कितना हो जाएगा कॉस अल्फा। तो ये जो है कितने जगह पे हो जाएगा पाई बाई, ये वन बाई टू कितने जगह पे होता है पाई बाई, कितना जगह पे हो जाएगा देखो तो पाई बाई थ्री सिक्सटी। और ये रूट थ्री बाई कितना हो गया, ये देखोगे तो sine alpha, automatic sine alpha, sine alpha कितने जगह पे हो जाएगा देखो तो साइन पाई बाई थ्री। तो यहाँ पर इसका मतलब यही ना हो गया कि ये हो गया sine pi by three sine x plus cos pi by three और कॉस एक्स, ठीक है। तो वन बाई टू D x. यहाँ देखिए फार्मूला क्या हो गया, cos A into cos B सजा के cos A into cos B, cos B के जगह पर पाई बाई थ्री, अब प्लस साइन इंटू डी, इसका मतलब क्या हो जाएगा, कितना हो जाएगा कॉस ए माइनस बी, और कॉस हो गया तो इसका मतलब वन बाई टू क्या हो जाएगा कॉस का sec x minus pi by three d x हो गया। अब इसका रिजल्ट क्या हो जाएगा सेक का, सेक प्लस टेन लिख दीजिए, ठीक है, सेक का इंटीग्रेशन लिख देते हैं। तो उसी तरह आप सारा का सारा रिजल्ट यहाँ पे कितना लिखिएगा, तो log of sec x कितना, अच्छा पीछे जो लिखे थे क्या लिखे थे ध्यान होना चाहिए, पीछे जो है फॉर्मेट जो बताए थे, यहाँ सेक है ना तो यहाँ पे क्या है आपका लॉग होगा, ठीक है, लॉग सेक जितना है sec plus sec plus tan, ठीक है। तो उसी तरह यहाँ पे कितना है, यहाँ पे देखो ना sec x minus pi by three plus tan कितना हो जाएगा x minus pi by three plus c, ठीक है। तो ये रिजल्ट आ गया आपका, ठीक है। तो यही ना हो गया सेक का हमारा जो भी है इंटीग्रेशन, यही लॉग सेक एक्स, एंगल हमारा कितना लीनियर है, अगर रहता यही कोफिशिएंट ऑफ एक्स अगर दो रहता तो दो से डिवाइड कर देते हम लोग। तो ये हमारा इंटीग्रेशन ऐसे बना लिया। और अल्टरनेट की बात अगर करते हैं, alternate, alternate solution, alternate solution क्या हो जाएगा कि पुट कर दीजिए, क्या चीज पुट करिएगा, साइन एक्स की जगह पर two tan x by two one plus tan square x by two, और कॉस एक्स की जगह पर क्या रखेंगे one minus tan square x by two और one plus tan square x by. जब वहां रख देंगे तो इंटीग्रेशन कितना आ जाएगा, याद है, याद का मतलब है कि समझ रहे हैं क्या कैसे हो जाएगा, two tan x by two one plus tan square x by two, अब प्लस कॉस के जगह पर कितना one minus tan square x by two और one plus tan square x by two. अब क्या है ऊपर में वन प्लस एलसीएम ले लीजिए tan square x by two, और इसका कितना हो जाएगा two root three tan x by two plus one minus tan square x by two d x. तो ये आपका क्या ट्रांस ये हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा, यही हो जाएगा sec square x by two into D x, और यहाँ लिख दीजिएगा one plus two root three tan x by two minus tan square x by two. अब इसमें से टेन एक्स के बराबर बराबर जेड मानिएगा। अब प्रोसेस सेम, प्रोसेस जो है आप कीजिए, प्रोसेस जो है जो आप पीछे किए हैं उसी तरह से कीजिएगा तो बना लीजिएगा इसका भी, ठीक है। और हाँ, आंसर हो सकता है थोड़ा डिफर कर जाए क्योंकि इंडिफिनिट है तो सी जो जोड़ते हैं ना इंडिफिनिट इंटीग्रल के लिए, लेकिन डिफिनिट में क्या होगा कि सेम आएगा रिजल्ट, ठीक है, डिफिनिट वैल्यू में। समझ में आ गया कैसे करेंगे ये सबका सब। और देखिए ना यहाँ, अच्छा यहाँ आ गए तो अब यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, देखिए तो यहाँ पे कैसे बनाएंगे हम लोग, देखिए तो इस तरह के फॉर्मेट को कैसे बनाएंगे। अगर मान लिया जाए इसमें रखा जाए क्या चीज, साइन कॉस यहाँ पे रखा गया, क्या कितना कर दीजिएगा, अगर दोनों को अलग अलग भी कीजिए तब इतना है, लेकिन यहाँ पे हम लोग करेंगे क्या, टू प्लस इतना, तो यहाँ पे टेन के फॉर्म में हम लोग रख लेते हैं साइन का, ठीक है। यहाँ पर रखिए क्या हो जाएगा, देखिए तो रख के देखिए, अच्छा नीचे में रहेगा, ऊपर में अब आ गया है क्या साइन और कॉस, तो इसके लिए एक और कैटेगरी का हम लोग इसमें और भी क्वेश्चन है, देखिए यहाँ भी है, ठीक है। हम लोग क्या है कि इससे पहले जो है साइन कॉस रखने, देखिए यहाँ देख रहे हैं सब साइन कॉस नीचे था, इसके लिए इसके कॉन्सेप्ट से फिर इसके कॉन्सेप्ट के लिए यहाँ पर इस तरह का क्वेश्चन, जब ऊपर में साइन कॉस दिखेगा तब, ठीक है, साइन कॉस दिखेगा तब, तब इसमें हमको करना क्या है याद रखना है इसमें नोट, इसमें अगर हम लोग टाइप सी बोलते हैं, टाइप सी की बात अगर हम लोग टाइप ए ट्रिग्नोमेट्रिकल में टाइप बी में अगर सी की बात करते हैं तो सी में अगर इंटीग्रल फॉर्म अगर हमारा लिखा हुआ है, इंटीग्रल फॉर्म ध्यान रखिए, अभी इंटीग्रल फॉर्म ऊपर में देख रहे हैं, अभी जो ए बी में हम पढ़े हैं तो साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर नीचे दिख रहा है टर्मों में, ईच टर्मों में, और क्या है कि साइन और कॉस डिनोमिनेटर में देखें, लेकिन जब न्यूमरेटर में रहेगा तब, जब न्यूमरेटर में रहेगा तब अगर इंटीग्रल फॉर्म हमारा ऐसा है कि जैसे लिखा हुआ क्या है कि A sine x B cos x अब प्लस सी बाई लिखा हुआ है पी साइन एक्स अब प्लस क्यू कॉस एक्स, अलग अलग है, अब प्लस क्यू और आर पी क्यू आर, और यहाँ पर साइन एक्स है, इस तरह का फॉर्मेट रहेगा, ये फॉर्म रहेगा इंटीग्रल का। तब क्या करना है ध्यान रखिएगा, तब हम लोगों के पास जो न्यूमरेटर होगा, जैसे कौन, a sine x plus b cos x plus c, a arbitrary constant a into इसको लिख डालो, जो डिनोमिनेटर में रहेगा उसको लिख डालें, अब plus q x plus r and b, Differential coefficient of, differential coefficient of किसको, denominator p sine x plus q cos x plus r with respect to x, अब प्लस सी। ओके, ये एक फॉर्म आ गया, इसको मान लिया। और इसके बाद इसका वैल्यू, ए का वैल्यू, बी का वैल्यू और सी का वैल्यू क्या करना है हम लोगों को, फाइंड द वैल्यू ऑफ किसका, A B C. A B C का वैल्यू निकाल के, ए बी सी जो कैपिटल सी लिखे हम लोग, स्मॉल सी अलग है, ठीक है, यहाँ पे तीनों का तीनों आर्बिट्रेरी कांस्टेंट इसको फाइंड करके आफ्टर that उसके बाद क्या है, जो वैल्यू आएगा उसको सब्स्टिट्यूट कर देंगे न्यूमरेटर को, इसके थ्रू, इसका रिप्लेस है इस फॉर्म में रिप्लेस कर देंगे, रिप्लेस करेंगे, रिप्लेस करने के बाद इंटीग्रेटिंग करेंगे, ठीक है, इंटीग्रेटिंग। अब हम लोग उसके बाद इंटीग्रेटिंग करेंगे, ठीक है, रिप्लेस कर लीजिए इसको, तब हम लोग उसके बाद इसे, ये समझ में आ गया, जब यहाँ पे ऊपर में साइन कॉस रहेगा तब, अभी तक जो type one, type B, type A, type B में नहीं था, ठीक है। और टाइप सी डी भी लिख ही देते हैं, टाइप डी, ठीक है, टाइप डी में हम ये लिख देते हैं, अगर यही देख रहे हैं कांस्टेंट टर्म गायब है, कांस्टेंट टर्म नहीं रहे ना ऊपर में ना नीचे में, अगर रहे दोनों में इंटीग्रल फॉर्म, इंटीग्रल फॉर्म जो है आपका ऐसा रहेगा कि जैसे देखिए a sine x plus b cos x numerator में, ऊपर में p sine x plus q cos x, इस तरह का फॉर्म रहेगा। तब क्या करेंगे पता है, न्यूमरेटर जो है a sine x plus b cos x equal to a, और ये है कितना, p sine x plus q cos x plus arbitrary constant b और differential coefficient of p sine x plus q cos x with respect to x, इसमें प्लस सी जैसे यहाँ जोड़े थे उस तरह से इसमें नहीं जोड़ेंगे। देखिए ना ऊपर में है, देखिए साइन कॉस इस टर्मों में है, अगर एक में भी अगर नहीं रहे, एक भी अगर मान लीजिए जैसे यहाँ पर आर नहीं, ऊपर में सी है, मतलब थ्री है, जैसे ऊपर वाला टर्म है, ये वाला टर्म नहीं है, फिर भी आप लेंगे ऐसा, ये ऐसा नहीं मतलब ऊपर वाला। लेकिन अगर मान लिया जाए कि सिर्फ और सिर्फ ऊपर में साइन है और कॉस है और नीचे में साइन कॉस दोनों टर्म है, ईच टर्मों में sum of the two terms, तब इस तरह से रहेंगे। आफ्टर that उसके बाद क्या करेंगे, find the value of a and b. इसको बाई क्या, अच्छा ये निकालेंगे क्या, ये निकालेंगे क्या, कैसे निकालेंगे इस वैल्यू को, कैसे निकालेंगे इस वैल्यू को निकालेंगे क्या, By equating both side, equating the coefficient of coefficient coefficient of sin x and cos x और कांस्टेंट टर्म एंड क्या है हमारा कांस्टेंट टर्म sin x और sin x cos x and constant term, constant term. और उसके बाद देन इंटीग्रेट करेंगे, इंटीग्रेटिंग, इंटीग्रेटिंग, ठीक है। उसी तरह यहाँ क्या इसका वैल्यू निकालेंगे, किस कैसे निकालेंगे हम लोग, by equating the coefficient of coefficient of किसका, sin x and cos x, यही दिखेगा इसमें, दिखेगा वही sin x after that integrating, ठीक है, and then processing, process and then integrate कीजिए। उसके बाद इंटीग्रेटिंग का जो प्रोसेस है अब स्टार्ट कर दीजिए उसे। ये समझ में आ गई बात। अगर यहाँ पे क्वेश्चन देखा जाए तो किस फॉर्मेट में है, देख रहे हैं ना, यहाँ पे इस फॉर्मेट टाइप का, टाइप सी का, तो इसमें इस तरह के क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व कीजिए। कैसे लिखेगा, two plus three cos x, क्या है, लेट आई बराबर two plus three cos x by कितना है हमारे पास, देखिए तो sine x plus two cos x, sine x plus two cos x plus three d x, ठीक है। तो लेट इंटीग्रेटिंग यही ना है, ये जो क्वेश्चन है आपका, तो यहाँ क्या करना है, two plus three cos x बराबर a arbitrary sine x plus two cos x plus three plus b differential coefficient, differential coefficient of sine का डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा कॉस एक्स, और प्लस है कॉस का हो जाएगा साइन एक्स, और इसका कितना हो जाएगा जीरो, और प्लस आर्बिट्रेरी कांस्टेंट यहाँ पे हो गया सी, ठीक है। Equating the coefficient both side, equating the coefficient, coefficient both side of किसका, sin x and cos x, और साथ साथ कांस्टेंट टर्म, ठीक है, एंड कांस्टेंट टर्म, ठीक है, फिर एंड ही लगाइए, एंड है, चलिए कांस्टेंट टर्म, कांस्टेंट टर्म ध्यान रहने के लिए अब ध्यान रखिएगा, तो कितना हो जाएगा, cos x का कोफिशिएंट कितना है यहाँ पर देखिए तो इसको, तो cos x का कोफिशिएंट कितना है थ्री बराबर cos x, देखिए यहाँ पर कितना हो जाएगा, देखो यहाँ cos x का कितना है टू ए, टू ए और कहीं है प्लस, यहाँ देखिए प्लस बी, ये हो गया, और नहीं है कहीं, ठीक है। साइन एक्स का है तो एक इक्वेशन ये मान लिया आप, साइन एक्स का है इधर नहीं तो जीरो, इधर कितना है साइन एक्स का देखो तो ए मल्टीप्लाई कर लेंगे, इसमें नहीं है प्लस, यहाँ पे देखिए माइनस टू बी और नहीं है तो ये हो गया। कांस्टेंट टर्म देखिए टू इक्वल टू कितना, यहाँ पर देखिए थ्री ए थ्री ए और कांस्टेंट टर्म इसमें नहीं है प्लस सी, इस तीनों का मिला के ए बी सी निकाल लीजिए आप, ठीक है। तो ए बराबर कितना होगा, टू बी डाल दो, फ्रॉम वन एंड टू से क्या मिलेगा, वन एंड टू से क्या मिलेगा देखो था, टू से क्या मिलेगा यहाँ पर टू बी, इसका मतलब है कि थ्री बराबर ए के जगह कितना टू बी डाल दो तो कितना two into two b plus b, four एक फाइव, तो बी इक्वल टू कितना हो जाएगा देखो तो फाइव बी, यहाँ से बी निकाल लीजिएगा कितना थ्री बाई फाइव, ठीक है। उसके बाद देखिए अब ए कितना आ गया, फिर यहां से देख लो तुम, ए बराबर कितना हो गया यहां से टू बी, जब तो टू, अब बी के जगह कितना है थ्री बाई फाइव, कितना हो जाएगा ए सिक्स बाई फाइव। सी यहां से कितना हो जाएगा देखो तो सी इक्वल टू कितना है two minus three a, two minus three, a के जगह पर कितना होगा सिक्स बाई फाइव, तो कितना हो गया देखे तो टेन, एटीन बाई फाइव कितना हो जाएगा देखो था माइनस एट बाई फाइव। तो सी तो निकलिए क्या माइनस एट बाई फाइव। जब तीनों निकाल लिए हो तो फ्रॉम वन से क्या है देखो इससे क्या हो गया, रिप्लेस कर लो न्यूमरेटर को, कितना two plus three cos x को रिप्लेस कर दो यहाँ पे, इसके जगह पे रखोगे कितना ए, ए का वैल्यू कितना आया था तुम दे, देख लो यहाँ six by five, six by five plus sine x plus two cos x plus three. अब बी के जगह पर कितना आया प्लस बी, बी के जगह पर कितना है three by five, three by five cos x minus twice sine x, अब प्लस सी के जगह कितना है minus eight by five, minus eight by five, ठीक है। और नीचे sine x plus twice cos x plus three, ठीक है, डी एक्स। अब देखो सबको अलग अलग करो इसमें, तो जब अलग अलग करेंगे तो क्या मिलेगा देखो तो इससे इसको डिवाइड करो, देखो दोनों सेम शकल, जब हट गया तो बचा कितना सिर्फ कट के सिक्स बाई फाइव, इसको डी एक्स से मल्टीप्लाई कर लो तो सिक्स बाई फाइव भी हम भी बाहर निकाल दिए, ये हो गया डी एक्स। और थ्री बाई फाइव निकालोगे ऊपर में देखो जब cos x two sine x है और नीचे में कितना है Sine x plus two cos x plus three d x, अब प्लस यहाँ पे कितना माइनस एट बाई थ्री है, तो minus eight by three plus था, minus eight by three five five integration one by कितना हो जाएगा देखो था, sine x plus two cos x plus कितना थ्री डी एक्स। अब बताइए यहाँ पे थोड़ा सॉल्व कर लीजिए आप, ठीक है। तो i बराबर कितना हो जाएगा सिक्स बाई फाइव, इसका डी इसका कितना हो जाएगा x plus three by five. अच्छा ठीक, इसको जेड मान के देखो जो पहले मानते आ रहे थे, ठीक, इसको जेड मानोगे साइन का डिफरेंशिएशन कितना कॉस एक्स, इसका कितना कॉस का माइनस साइन टू एक्स, इसका जीरो, तो ऊपर में इसका मतलब इसको टी मानोगे तो इसका डी जेड हो जाएगा ऊपर में, अगर जेड मानोगे तो ऊपर में डी जेड हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा सीधे डायरेक्ट हम लोग लिख देते हैं लॉग ऑफ कितना sine x plus two cos x plus three, two cos x plus three minus eight by five. आई इसको हम एक चीज मान लेते हैं I one, क्या मान लें I one, ये तो हमारा आई रिजल्ट है, तो I one हो गया, ठीक है, इंटू I one, यही ना रिजल्ट है हमारा। I one को फिर पीछे सॉल्व किए थे आप, कितना है sine x plus two cos x plus three, ये बनेगा कैसे, तो साइन एक्स के जगह पर कैसे पुट कर देंगे बुआ यहाँ पे, इसके जगह पर आओ, अब इस जगह से नाउ, अब एंड now देखो तो क्या है हमारे पास, एंड कितना है I one बराबर है हमारा कितना, तो one by sine x plus two cos x plus three, इसका बनाएंगे कितने, इसमें पुट कर लीजिए क्या चीज, साइन एक्स बराबर two tan x by two one plus tan square x by two, cos x के जगह पर one minus tan square x by two one plus tan square x by two. जब पुट कर देंगे तो I one क्या मिल जाएगा, पीछे बना चुके हैं आप, पुट कर लीजिए यहाँ पे, तो वन बाई साइन की जगह पर कितना, साइन की जगह पर इतना रख दें, कॉस के इसकी जगह पर इतना रख दें, आ इसका फिर एलसीएम ले लें तो कितना हो जाएगा, ये ऊपर चला जाएगा तो वन प्लस लिख देते हैं directly tan square x by two, और साइन एक्स की जगह पर कितना, यही two tan x by two, two into cos के जगह पर कितना लिखेंगे, कॉस के जगह पर इतना, तो कितना हो जाएगा one minus tan square x by two plus three, three का एलसीएम लेंगे तो कितना हो जाएगा थ्री, वन प्लस कितना हो जाएगा tan square x by two. यहां तक समझ में आ गया होगा कैसे कैसे किए हैं। अगर नहीं समझ में आया है तो हम लोग यहाँ पे I one बराबर वन बाई साइन की जगह पर two tan x by two one plus tan square x by two अब plus two into one minus tan square x by two one plus tan square x by two plus three into d x. देखो इसका एलसीएम ले लीजिए, तो यही टू टेन एक्स है, टू इंटू इतना लिख दिए, थ्री के साथ क्या इसके नीचे वन है इसको लिख दिए वन प्लस। अब देखिएगा ऊपर में कितना ये हमारा d x sec square x d x, यहाँ कितना हो गया बुआ, देखो पहले हम लोग एक्सपेंड करिएगा तो कितना है minus two tan square plus three tan square, तो कितना हो जाएगा टेन स्क्वायर के लिए कि tan square x by two हो गया। अब देखिए प्लस कितना है two tan x by two हो गया, प्लस टू प्लस थ्री कितना हो जाएगा फाइव हो गया, प्लस फाइव। अब यहां पर मान लीजिए फिर कितना tan x by two equal to z sec square x by two into one by two d z by d x, x by two d x बराबर कितना होगा टू डी जेड। अब हमारा क्या हो जाएगा I one, तो ये ऊपर में हो जाएगा कितना d z twice d z, यहां हो गया कितना z square plus two z plus five, तो परफेक्ट स्क्वायर बना लीजिए d z a a square plus two a two a b plus b square और प्लस फोर, कोई दिक्कत, वन को फाइव को कर लिए हैं तो टू डी जेड, इसका हो जाएगा जेड प्लस वन का होल स्क्वायर प्लस टू का होल स्क्वायर, तो कितना होगा two into x square plus a square one by a into tan inverse z इतना बाई टू, ठीक है, टेन इनवर्स I one. सारा रिजल्ट देख रहे हैं कि टेन इनवर्स जेड के जगह कितना लिखे थे tan x by two plus one by two, यही हो गया I one. इसीलिए आप जो रिजल्ट लिखेंगे तो रिजल्ट कितना लिखिएगा, रिजल्ट यही ना, इसलिए नाउ, इसलिए आई बराबर कितना, आई बराबर कितना six by five x plus three by five, six by five x plus three by five log कितना हुआ देख लो फिर हो, sine plus two cos x, sine plus two cos x plus three minus eight by five I one, I के वन के कितना tan inverse tan x by two plus one by two, अब प्लस सी इंडिफिनिट है, तो ये रिजल्ट आपका आ गया। तो रिजल्ट तो अब समझ में आ रहा होगा कि कैसे कैसे हम लोग पूरा का पूरा बना लेंगे, ठीक है। उसी तरह क्या है कि अब इसका बना लीजिए three sine x plus twice cos x a, और नीचे जो डिनोमिनेटर है three cos x plus two sine x plus b, differential coefficient of कौन, three cos x plus two sine x by d x. Okay, अब बताइए कितना हो गया आपका, plus twice cos x a three a three a cos x plus two a sine x plus, इसको डिफरेंशिएट जब करेंगे तो कॉस का कितना होता है माइनस साइन, इसका डिफरेंशियल कोफिशिएंट कितना माइनस साइन, इसका कितना हो जाएगा कॉस एक्स। तो बी के साथ मल्टीप्लाई कीजिएगा तो माइनस कितना लिख दें हम लोग, minus minus three b sine x plus two a cos x, ठीक है। यहाँ पे कोई दिक्कत है इसको, यहाँ पे ऐसे मैंने डायरेक्ट कर दिया है, नहीं तो एक चीज और है ना इसमें, एक चीज और देख लीजिए, इसको ऐसे कर सकते हैं कि three sine x plus two cos x a sine x b minus three sine x plus two cos x, इसी को एक नंबर एक इक्वेशन मान लेते हैं। उसके बाद फिर मल्टीप्लाई मैंने इसको कर दिया। इक्वेटिंग कीजिए, इक्वेटिंग द कोफिशिएंट किसको, equating the coefficient of, coefficient of किसका, sine x and cos x, constant term तो है नहीं, तो साइन एक्स का कितना है यहाँ पे देखिए थ्री, इधर देखिए कितना साइन ट्वाइस ए, यहाँ पे साइन है माइनस कितना थ्री बी, एक इक्वेशन ये हो गया। कॉस का देख लीजिए ट्वाइस, यहाँ पे कॉस देखिए थ्री ए, और यहाँ पे कॉस देख लीजिए टू ए, इसका क्या है टू, इसका कैसे ए और बी का, ए और बी का कैसे निकालेंगे आप, दोनों को सॉल्व कर लीजिए, इसमें किस टर्म से दोनों को इक्वल कर लीजिए, इसको क्या इसमें दो से मल्टीप्लाई कर लीजिए, इसमें थ्री से मल्टीप्लाई कर लीजिए, देख रहे हैं, तो दो से जब किए तो कितना हो गया six, four a minus six b, three से Six nine a plus six b, दोनों को ऐड कीजिए तो अपोजिट है, यहाँ पे कितना हो जाएगा twelve thirteen a, a equal to कितना आ गया ट्वेल्व बाई थर्टीन, तो आपका ए का वैल्यू आ गया। ओके सिमिलर, अब उसके बाद क्या है कि किसी भी एक इक्वेशन को यूज करके फ्रॉम किसी से भी हम लोग क्या निकाल सकते हैं, बी का वैल्यू। तो फ्रॉम वहाँ इतना से कितना हो जाएगा हम लोग निकालिए तो थ्री इक्वल टू ट्वाइस ए के जगह पर कितना twelve by thirteen minus three b, three b इधर ले जाइए, three b equal to twenty four by thirteen minus three, तो कितना हो जाएगा इसका एलसीएम कितना हो जाएगा, देखिए तो कितना हो जाएगा <clears throat> minus fifteen three into three five minus five by इतना। अब इसको सॉल्व कीजिए कितना आ गया, फ्रॉम वन से, फ्रॉम वन से क्या मिलेगा, <clears throat> न्यूमरेटर जो है आपका न्यूमरेटर इसी को चेंज कर दीजिए, कितना हो जाएगा I equal to कितना लिख दें ए, ए का वैल्यू कितना है ट्वेल्व बाई थर्टीन, बी के जगह कितना है minus five by minus five by thirteen, इसका हो जाएगा कितना minus three sine x plus twice cos x. ठीक है, यहाँ पर से देख लीजिए <clears throat> बाई कितना है three cos x plus twice sine x d x. ठीक है, अब अलग अलग कीजिए दोनों को, अलग अलग, ट्वेल्व बाई थर्टीन बाहर हो गया, इससे इसको डिवाइड कीजिएगा तो इतना से इतना किए तो सिर्फ और सिर्फ कितना है डी एक्स बच गया, प्लस है तो माइनस फाइव बाई थर्टीन बाहर कीजिए, minus three sine x plus twice cos x by three cos x d x. इसका कितना हो गया बुआ ट्वेल्व बाई थर्टीन, इसका हो गया x minus five by thirteen, इसको टी मानिएगा तो ऊपर वाला डिफ्रेंसिएशन आ जाएगा कि नहीं।
तो इसको टी मानिए ऊपर तो कितना हो जाएगा इसका log three cos x plus two sine x plus c. Okay, तो ये रिजल्ट आ गया इस तरह से। तो इस तरह से जो रिजल्ट है इसका, तो एक तरह का फॉर्मेट यही रहेगा। कब देख ध्यान दीजिएगा, जब दोनों टर्मों में सम हमारा साइन और कॉस रहे, कॉस और साइन प्लस माइनस कुछ भी हो सकता है, ठीक है, लेकिन एक भी कांस्टेंट टर्म नहीं रहेगा। तो जस्ट इससे, तो अब इसका क्या है कि इसी तरह का फॉर्मेट से हम इसको सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। ये समझ में आ गई होगी अच्छे से।